हेलो दोस्तों दिसे सुन्दर सिंग मेरा अगेन हाउटु हिंदी के यूटुब चैनल में आप सभी का स्वागत है इससे पहले वाले वीडियो में मैंने आप सभी लोगों को बताया था एमसेंट के बारे में जिससे आप अपने मोबायल फॉन के लिए रिचार्ज कमा सकते थे और अपने मोबायल फॉन को रिचार्ज कर सकते थे फिर चाहे वो प्रिपेड है या फिर पोस्ट पेड है आप उससे आसानी से अपना मोबायल फॉन रिचार्ज कर सकते थे तो अगर आपने यह वीडियो नहीं देखा तो आप यहाँ पर स्क्लिक करके इस वीडियो को देख लिजिए उसके बाद मैंने आप सुभी लोग को बताया था चैमकेस के बारे मारे जिससे आप अपने मोबाइल फोन से पैसा कमा सकते थे तो आज के इ अगर आप अपने बेपाल में पैसा ट्रांसफर कर सकते हैं तो आज के इस वीडियो में हम सिखेंगे कि हम कैसे चैमकेस से पैसा जो है अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं तो अगर आप जानना चाहते हैं कि आप अपने चैमकेस का बैंस कैसे अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर कर सकते हैं तो फिर आप इस वीडियो को लाज तका देखते रहिए मैं आपको सारी की सारी बाते जो है वो बताने वाला हूं और साथी साथ मैं आपको करके भी अपने चैमकेस से अपने बैंक का अकाउंट में ट्रांसफर करेंगे और जो जो इसमें डॉक्यूमेंट्स लगने हैं वो सारे का सारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूं तो चलिए हम अपने मोबाइल में आ जाते हैं और यहाँ पर देखिए मैं आप सभी लोगों के लिए लिंक डालूंगा इस एडिये में जहाँ पर से आपको सारे की सारे वीडियो मिल जाएंगे चैमकेस का ग्रेब पॉइंट का एमसेंट का सारा वीडियो आपको यहाँ प यहाँ पर हमारे पास दिखा रहा है कि टोटल जो इंकम हुई है वो हुई है दोसा 11 डॉलर की और उसके आद अगर हमने इसको अपने बैंक अकाउंट में ट्रांसफर करना होगा तो उसके लिए आपके पास यहाँ पर एक रिडिम का ऑप्शन यहाँ पर होता है और अगर जैसी मैंने इस डिडिम में क्लिक करा तो यहाँ पर हमसे पासवर्ट डालने के लिए बोल रहा है जब हमने अपना अकाउंट क्रेट करना था उस समय हमने एक पासवर्ट बनाया था उस पासवर्ट को हमें क्या करना होगा यहाँ पर एंटर करना होगा और अगर आपको पा पासवर्ट में क्लिक कर सकते हैं, तो अभी मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर से इसमें पासवर्ट डाल देता हूँ, तो जैसी मैंने यहाँ पर से पासवर्ट डाल दिया, उसके आद मैं क्या करता हूँ, यहाँ पर से इसने अथेंटिकेट कर दिया है, और उसके बाद यहाँ पर हमें दिखा रहा है कि जो हमारा current balance है वो Chamcas wallet में वो हमारा 260 डॉलर है ठीक है तो उसके बाद यहाँ पर आपके बास दो option होते हैं recharge का और bank redeem का तो recharge में जो इसमें है कि आप एक दिन में सर्फ VC रूपे जो है वो recharge कर सकते हैं अपने phone को उससे ज़्यादा आप इसमें recharge नहीं कर सकते हैं लेकिन आप डेली वीस भीस रूपे करके recharge कर सकते हैं तो अभी हम क्या कर रहे हैं यहाँ पर bank redeem में click करेंगे क्योंकि हमने जो पैसा ह तो यहाँ पर से हम क्या करेंगे bank redeem में click करेंगे और जैसे हम यहाँ पर से bank redeem में click करेंगे तो यहाँ पर दीखिए हमारे पास option आ जाते हैं तो यहाँ पर मैं थोड़ा सा उपर इसको आपको लेकर दिखा देता हूं तो यहाँ पर दीखिए उन्होंने लिखा हुआ है कि अ accounts at chamcas.com में तो यहाँ पर से देखिए हम क्या करते हैं मैं आपको एक और चीज यहाँ पर दिखा देता हूँ कि आप अपना चैमकैस से कितना पैसा जो है आपने bank account में transfer कर सकते हैं तो उसके लिए आपने क्या करना होगा यहाँ पर देखिए कि accounts at chamcas.com में आपको email करने होगे क्या-क्या email करना होगा तो यहाँ पर देखिए आपको एक pen card जो है वो email करना होगा इनको और दूसरा यहाँ पर देखिए आप अपने cancer check जो है उनको क्या कर सकते हैं इनको email कर सकते हैं या फिर आप अपने bank का statement जो है उनको email करेंगे और यह करना जरूरी है यहाँ पर देखिए मैने data लिखा हुआ है और अगर आप यह नहीं करेंगे इनको email तो यह आपको उसमें पैसा नहीं बेजिए तो आपको यह email जो है यह करना है आपको क्या email करना है एक pen card email कर दीजिए और आप अपने एक bank का जो statement है उसको email कर दीजिए तब जाके यह पैसा आपको भेजिंगे और पांच दोलर आप इसमें कम से कम भेज सकते हैं उसके बाद यहाँ पर देखिए आपने क्या करना है bank account number यहाँ पर आपने डालना है आपने यहाँ पर IFSC code जो आपके bank का है वो यहाँ पर डालना है उसके आद यहाँ पर आपने total पैसा जो है वो dollars में डालना है जो भी आप अपने bank account में transfer करना चाहते है उसके बाद यहाँ पर देखिए personal information में आपने क्या करना है अपना यहाँ पर name डाल दीजिए अपना यहाँ पर state डाल दीजिए और यहाँ पर अपना address डाल दीजिए और यहाँ पर अपना pen card का जो number है वो यहाँ पर आप अपना डाल दीजिए उसके आद आपने क्या करना होगा submit में क्लिक करना होगा हम लोग भेज रहे हैं वो यहां पर से चैमकैस वालेट से भेज रहे हैं तो यहां पर से देखिए मैं 205 डॉलर जो है वह अपने bank account में transfer कर रहा हूँ और एक और बात मैं यहां पर आपको बताता हूं कि जो यह चैमकैस का dollar है यह इनका आपना खुद का dollar है यह एक आपका USD नहीं है, मतलब आपका United States का डॉलर नहीं है, ना यह Canada का डॉलर है, ना यह Australia का डॉलर है, यह जो डॉलर है, यह इनका खुद का डॉलर है, तो आगर आप compare करेंगे कि आपको जो पैसा आ रहा है आपके bank account में, वो USD के हिसाब से आए तो वो नहीं आएगा, जो अभी इनका rate चलना होगा, डॉलर का, वो पैसा आपके bank account में, उनके हिसाब से आएगा, तो यह लगवाल लगवाल का, पहले कभी इन्हों ने dollar का rate बताया था, वो एक 60 रुपर बताया था, अभी हाल में पता नहीं कितना चल रहा है, तो जो भी है, हम यहाँ पर से क्या कर कर रहे है, 250 डॉलर जो है, अपने bank account में मंगा रहे है, अब मैं क्या करता हूँ, इस form को submit कर देता हूँ, यहाँ पर से मैं क्या करता हूँ, इसको submit में click कर देता हूँ, यहाँ पर देखिए, जैसी submit में click कर रहा, तो यहाँ पर CHEMCAS की और से एक message आ गया, जो आपका bank redeem है, वो successful हो चुका है, और यहाँ पर देखिए, जो आपके account में पैसा आएगा, वो next month 20 तक का आपके bank account में पैसा जो है, वो आ जाएगा, और यहाँ पर यहाँ पर यहाँ आप से KYC जमा करने को बोल रहे हैं, जो भी documents, pen card या भी bank का statement है, वो आप यहाँ पर से इनको email कर दीजि तो जब भी यह bank account में पैसा आ जायागा, तो उसके बाद मैं आपको यहाँ पर facebook में post डाल के दिखाऊँगा, कि पैसा कितना bank account में आया है, तो अगर आपने हमारा facebook page अभी तक का like नहीं किया, तो यहाँ पर से देखिए, facebook.com slash howtohindi अगर आप लगेंगे, तो यहाँ पर से आप आपके हमारा facebook page जो हो, वो like कर लेजिए, ताकि जो भी यहाँ पर से payment आएगा, जो bank का statement होगा, मैं आपको facebook में post कर दूँगा, और आपको पता जाल जागा, कि जो पैसा आया है, वो 205 डॉलर के हिसाब से कितना पैसा मेरे account में आया हुआ है, तो उसके बाद यहाँ प इस तरिया हुआ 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 है